दोस्तों, Hostage Diplomacy इस पर्टिकुलर टर्म को बड़े जबरदस्त तरीके से China ने यहाँ पे इंप्लीमेंट किया है और वो यहाँ पे जीता भी है। एक ऐसी कंट्री जो कि गलत भी करता है और गलत करने के बाद अपने एक्शंस को जस्टिफाई भी करता है और फिर अपने आप को एंड में एज अ विनर भी लेके आता है। हुआ क्या है, ये जो किस्सा है वो है 3 साल पुराना 2018 का किस्सा है। हुआवे नाम की जो कंपनी है, जो कि आप कह सकते हो कि दुनिया की one of the biggest technological equipments बनाने वाली कंपनी है, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो लैपटॉप में, कंप्यूटर्स में, फोन में जो इंस्ट्रूमेंट्स लगते हैं, उनका डिजाइन, उनका सॉफ्टवेयर, उनका हार्डवेयर, ये सब बनाने का काम हुआवे कंपनी करती है। China की one of the biggest company है। इसकी CFO, chief financial officer Meng Wanzhou को कनाडा में अरेस्ट कर लिया जाता है। मैं आपको बता दूं, Meng Wanzhou रेंग जेंगफी की बेटी है। रेंग जेंगफी फाउंडर हैं हुआवे टेक्नोलॉजीज के। पहले रेंग जेंगफी China की पीपल लिबरेशन आर्मी में चीफ इंजीनियर थे और उसके बाद उन्होंने अपनी कंपनी खोली। ऑब्वियसली बात है, इस कंपनी को इतना बड़ा बनाने में China की सरकार की मदद लगी होगी। तो अब Meng Wanzhou जो कि उनकी बेटी हैं, इनको कनाडा में अरेस्ट कर लिया जाता है। क्यों अरेस्ट किया जाता है? क्योंकि न्यूयॉर्क में इनके खिलाफ एक अरेस्ट वारंट निकलता है। अरेस्ट वारंट क्यों निकलता है? ऐसा बोला जा रहा था कि जो हुआवे नाम की कंपनी है ये ईरान को, नॉर्थ कोरिया को, वो कंपनीज जिनके ऊपर यूएस ने सैंक्शंस लगा रखे हैं अंडर काटसा एक्ट, उनको स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रही है। अब समझिए बात को, ये जो हुआवे नाम की कंपनी है ये कुछ भी बनाए और किसी को भी बेचे, इसमें यूएस का क्या इंटरफेरेंस है? इंटरफेरेंस है। आज की डेट में जब China इतना बड़ा जो देश बन के बैठा है ना, वो यूएस की टेक्नोलॉजी के दम पर बैठा है। एक समय ऐसा था कि जितनी भी यूएस की फर्म्स थी जिन्होंने China ने में अपनी दुकान खोली, उन्होंने टेक्नोलॉजी ट्रांसफर किया। सारी की सारी टेक्नोलॉजी आज की डेट में जो China में है वो उनकी खुद की बनाई हुई नहीं है। बहुत सी technology research and development US ने ट्रांसफर किया है China को। तो आज की डेट में जो हुआवे इतनी बड़ी कंपनी बन के बैठी है ना, बहुत हद तक डिजाइन में, हार्डवेयर में, सॉफ्टवेयर में बहुत की इनपुट्स, बहुत स्पेसिफिक टेक्नोलॉजिकल इनपुट्स यूएस की तरफ से गए हैं। और हुआवे इसलिए बहुत बड़ी कंपनी बन के आज की डेट में दुनिया में बैठी है। और यही हुआवे कंपनी ईरान और नॉर्थ कोरिया जैसी कंपनीज को की डिजिटल इक्विपमेंट्स बेच रही थी, ऐसी कंट्रीज जिनके ऊपर यूएस ने सैंक्शंस लगाए थे। तो इस बात पे यूएस नाराज था। यूएस की एक कोर्ट से एक अरेस्ट ऑर्डर निकल गया Meng Wanzhou का और Meng Wanzhou को कनाडा में अरेस्ट कर लिया गया। अब जब इनको कनाडा में अरेस्ट किया गया, भाई आप कह सकते हो कि one of the most influential person है ये China में। जी जिनपिंग का हाथ था इनके सर पे, जी जिनपिंग नाराज, China नाराज, China ने बोला ये आप बहुत गलत कर रहे हो। और China ने रिटेलिएशन में क्या किया कि दो और लोगों को अरेस्ट कर लिया गया।
एक थे MichaelKovrig, एक थे MichaelSpavor, एक एंटरप्रेन्योर थे और एक फॉर्मल डिप्लोमेट थे। तो ये दो कैनेडियंस को China में अरेस्ट कर लिया गया। जब इनको China में अरेस्ट किया गया तो पता है रीजन क्या दिया गया? रीजन ये नहीं दिया गया कि भाई Meng Wanzhou को अरेस्ट किया है तो इसलिए हम इन दो लोगों को अरेस्ट कर रहे हैं। इन दो लोगों को अरेस्ट तो China ने इस नाम पे किया कि ये China की इंटरनल सिक्योरिटी और एक्सटर्नल सिक्योरिटी को हर्ट कर रहे हैं। बट इंटरनली ये एक Hostage Diplomacy थी। Hostage Diplomacy मतलब China ने साफ साफ सिग्नल भेज दिया कि अगर तुम हमारे इन्फ्लुएंशियल लोगों को अरेस्ट करोगे तो हम तुम्हारे को अरेस्ट करेंगे। अब कनाडा बीच में फंस गया। कनाडा में अरेस्ट हुई थी Meng Wanzhou. कनाडा ने अरेस्ट इसलिए किया क्योंकि यूएस ने बोला है। अभी कनाडा के ही लोगों को पकड़ने China में बंद कर लिया तो कनाडा बीच में बोल रहा होगा यूएस को, यार हमारे ही लोग वहां पे पकड़ रखे हैं, हमारे ही जनता हम पे चिल्ला रही है, पचड़ा तुम्हारा China गया, तुम लिपटो, कनाडा को बीच में क्यों फंसा रखा है। तो 2018 का यह किस्सा शुरू हुआ और अब जाके 2021 में किस्सा खत्म हो रहा है। 25 सितंबर को न्यूज निकल के आई कि Hostage Diplomacy का ये जो एक्ट है, ये गार्जियन का आर्टिकल है, कैनेडियंस, दो कैनेडियंस को चाइनीज ने छोड़ दिया, MichaelKovrig और MichaelSpavor को China ने छोड़ दिया। ओके, हालांकि चाइनीज मीडिया ने इस पर्टिकुलर न्यूज को कवर नहीं किया था। और उसके जस्ट अगले दिन आप देखोगे कि हुआई की जो Meng Wanzhou हैं, इनको छोड़ दिया गया। कनाडा से इनकी फ्लाइट उड़ी, यूएस एयर स्पेस को अवॉइड करते हुए नॉर्थ पोल से उड़ते हुए वो China पहुंची। और जब ये China में पहुंची है, देखिए बिल्कुल रेड आउटफिट निकल के पहुंची है, बिल्कुल रेड आउटफिट। वैसे भी आपकी चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का, कम्युनिस्ट पार्टी का रेड कलर फेवरेट होता है, तो रेड आउटफिट में बिल्कुल अपने आप को एकदम पैट्रियाटिक दिखाती हुई एरोप्लेन से नीचे उतर रही है कि देखो मैं अपनी कंट्री वापस आ गई, बिल्कुल इमोशनल सा सीन China में हो रखा है। अपनी जनता को उल्लू बनाने के लिए वो इस प्रकार की बहुत सारी चीजें कर लेते हैं China वाले। बहरहाल यहाँ पे China एक Hostage Diplomacy में सक्सेसफुल हो गया है। मतलब China जब सच में गलत करता है, उसके सीएफओ दूसरे कंट्री में अरेस्ट होते हैं, तो उसके होता क्या है कि भाई China रैंडमली किन्हीं भी दो लोगों को अरेस्ट कर लेता है नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे, फिर निगोशिएशंस चलते हैं, फाइनली तीन साल बाद यहाँ पे ओवरऑल चीजें सॉल्व होती हैं। अब China की जो सीएफओ हैं वो वापस कनाडा से China जा रही हैं और China में जो दो लोग कनाडा वाले बंद हैं वो पहुंचे आपके कनाडा। तो जो जस्टिन ट्रूडो आपके कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने जाके टेरमैक पे इन दोनों लोगों से गले निकाला कि आप बहुत मुश्किल झेल के आए, वापस आए। मतलब पॉलिटिशियंस अपना काम जबरदस्त तरीके से कर रहे हैं। अब वो अलग बात है कि शी जिनपिंग यहाँ पे नहीं आए क्योंकि डिक्टेटरशिप है, लेकिन कनाडा की जस्टिन ट्रूडो एयरपोर्ट पे पहुंच के जाके गले लग रहे थे, क्योंकि कनाडा तो बीच में फंसा था ना। कनाडा की जनता बोल रही थी कि यार ये क्या मजाक है, लड़ाई तुम्हारी China और यूएसए की है और तुमने हमारे एंटरप्रेन्योर्स और डिप्लोमेट्स को China में फंसवा दिया। China ने बोला कि भाई ये देखो हम तो इनको इंटरनल सिक्योरिटी वजह से अरेस्ट कर रहे हैं, जबकि अरेस्ट इसलिए किया था क्योंकि वनजाओ को कनाडा में पकड़ रखा था, तो ओवरऑल कैनेडियन डिप्लोमेट्स को आपका China में पकड़ रखा था। हालांकि ऐसा नहीं है कि इनको बहुत बुरी तरीके से जेल में बंद किया था, अपने घर में ही रह रहे थे, लेकिन इनके मूवमेंट को ब्लॉक कर लिया गया था, इनके पासपोर्ट जब्त कर लिए गए थे। तो एक प्रकार की Hostage Diplomacy है और इस Hostage Diplomacy में China एट द एंड एक विनर बन के उभर रहा है और इंटरनेशनल मीडिया इसको अलग अलग प्रकार से कवर कर रहा है। जो सेनेट है वहां जहां पे जो बाइडेन का अपोजिशन है, रिपब्लिकन पार्टी के जो मेंबर्स हैं, डोनाल्ड ट्रंप वाली पार्टी के, वो चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं कि देखो जो बाइडन नीचे झुक गए हैं। किसके सामने? China के सामने। China अपनी क्रुएलिटी को, अपनी गलत चीजों को ओवरऑल डिस्प्ले करता है और जो बाइडन नीचे झुक रहे हैं। At the same point of time जो चाइनीज बेस्ड मीडिया आउटलेट्स हैं वो बोल रहे हैं कि ट्रंप ने जो भी यहाँ पे केओस फैलाई है उसको सॉल्व किया जा रहा है। कनाडा ने ऑब्वियस सी बात है यूएस के ऊपर प्रेशर डाला होगा, क्योंकि यहाँ पे कैनेडियन नेशनल्स इन्वॉल्व थे सीधे सीधे। इंडिया के कंटेक्स्ट में बात की जाए, 2018 में जब ये इंसिडेंट हुआ था, जब Meng Wanzhou को अरेस्ट किया गया, तो उस समय पे हुआवेई इंडिया में जबरदस्त तरीके से ऑपरेट कर रही थी, बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स हुआवेई को इंडिया में मिले हुए थे। लेकिन जब से ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे प्रॉब्लम शुरू हुई है 2020 से, तब से आप देखोगे कि हुआवेई के जितने भी ऑलमोस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स थे इंडिया में, सब एक एक करके कैंसिल किए जा रहे हैं। और अभी तो रिसेंटली एक टेक कॉन्फ्रेंस हुई है जहां पे क्वाड कंट्रीज के बीच में ओवरऑल टेक्नोलॉजिकल इंटरचेंज होगा, तो हवाई के जो भी इंडिया में चांसेस होंगे आगे आने वाले समय में वो भी खत्म हो जाएंगे। तो एक छोटा सा न्यूज अपडेट है। Thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। इंस्टाग्राम पे चाहें तो फॉलो कर सकते हैं, telegram group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। And if possible click the join button. Good bye.